राजधानी भोपाल में डेंगू मरीजों की संख्या निरंतर बढ़ती जा रही है। दो साल बाद आंकड़ा 400 पार पहुँच गया है। रविवार को स्थिति में भोपाल में डेंगू संक्रमितों की संख्या 430 पाई गई। जिला मलेरिया कार्यालय से मिली जानकारी अनुसार इस बार शहर में कुछ नए क्षेत्र डेंगू की दृष्टि से हॉटस्पॉट बने हुए हैं। इसमें कोलार और इंद्रपुरी सेक्टर छः मुख्य हैं। दोनों ही क्षेत्रों में इस वर्ष डेंगू मरीजों की संख्या 50 तक पहुँच गई है। अकेले कोलार में 30 के करीब डेंगू पॉजिटिव मिल चुके हैं। एक तरफ जहाँ कोलार और इंद्रपुरी नए डेंगू पॉजिटिव जोन बन गए हैं, वहीं हर साल डेंजर जोन कहे जाने वाले अरेरा कॉलोनी, साकेत नगर और शाहपुर जैसे क्षेत्रों में डेंगू के मरीजों में कमी आई है और राहत मिली है। यहाँ इसका बेहद ही कम मरीजों की संख्या पाए जाने की स्थिति में लोगों में थोड़ी राहत है। इक्का दुक्का मरीज ही दर्ज किए जा रहे हैं। कोलार में अब जनता संभालेगी कमान, ये कहा जा रहा है हर जगह। आपको बता दें कि कोलार में डेंगू की बिगड़ती स्थिति को देखते हुए जिला मलेरिया कार्यालय बहुत जल्द यहाँ एक जन जागरूकता रैली का आयोजन करने जा रही है, जिसके अंतर्गत कोलार क्षेत्र की जनता डेंगू विरोधी अभियान से सीधे तौर पर जुड़ जाएगी। जानकारी अनुसार 10 नवंबर के आसपास कोलार की कॉलोनियों में घर घर जाकर डेंगू से बचने और उससे हराने के गुण बताए जाएँगे। फिर यहाँ बड़े स्तर पर डेंगू लार्वा सर्वे किया जाएगा।